हेलो फ्रेंड्स, upsc exam में आपका स्वागत है। सो पार्ट नंबर फोर स्टार्ट करने जा रहे हैं हम, और यहाँ पे हम मेनली चार टॉपिक्स के बारे में यहाँ पे डिटेल में चर्चा करेंगे। सो फर्स्ट टॉपिक है अग्रेसिव नेशनलिज्म, मतलब कि आक्रामक राष्ट्रवाद किस प्रकार से यहाँ पे बढ़ रहा था, इसके बारे में हम देखेंगे। सो मैं जी कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे जो किस बेसिस के ऊपर यहाँ पे इसकी जो आधार था वो था रिस्ट्रिक्टेड फ्रेंचाइज, मतलब कि यहाँ पे जो वोटिंग अधिकार दिए गए थे वो सीमित होते थे, ऐसे नहीं थे कि यहाँ पे सभी को यहाँ पे वोटिंग जो अधिकार हैं वो दिए गए थे। और यहाँ पे एक डाइट का निर्माण किया गया था। डाइट क्या है यहाँ पे? सो ये जापान की पार्लियामेंट का नाम है, इंपॉर्टेंट है, सो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए डाइट, क्लियर है। सो चलिए देख लेते हैं, यहाँ पे डाइट आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगी। यहाँ पे जो जापान की पार्लियामेंट है this one, clear है, बाहर से इस प्रकार से, अंदर से इस प्रकार से। सो, यहाँ पे लेकिन जो डाइट है अब इसकी यहाँ पे एक लिमिटेड पावर हुआ करती थी, ठीक है, लिमिटेड पावर थी यहाँ पे डाइट की। अब यहाँ पे जो लीडर्स थे, अब जिन्होंने यहाँ पे इंपीरियल रिस्टोरेशन यहाँ पे लेके आए थे, मतलब कि जैसे कि हमने लास्ट में देखा था, पहले क्या था, पहले कि यहाँ पे जो शोगुन हुआ करते थे उनकी सत्ता थी, लेकिन बाद में यहाँ पे जो इंपीरियल सिस्टम बाद में फिर आ गया था, इनके द्वारा आंदोलन किया गया था। आंदोलन जो किया गया था कुछ लीडर्स थे जिन्होंने यहाँ पे साथ दिया था और जो शोगुन्स हैं उन्हें यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया था, मतलब उनकी जो सत्ता है वो उखाड़ फेंकी थी और ये आ गए थे यहाँ पे। अब यहाँ पे ये लीडर्स ने क्या करा, अब यहाँ पे इन्होंने अपनी पॉलिटिकल पार्टी इस्टेब्लिश करना शुरू कर दी और यहाँ पे ये सत्ता में आ गए थे। अब ये एज ए प्राइम मिनिस्टर नियुक्त हुए थे, ठीक है, यहाँ पे जन आंदोलन के द्वारा यहाँ पे जो इनके द्वारा किया गया था, बाद में ये प्राइम मिनिस्टर नियुक्त हुए। इन्होंने अपनी कैबिनेट बनाना शुरू की जिनके द्वारा ये सभी कार्य यहाँ पे किए जाते थे। लेकिन यहाँ पे बाद में क्या हुआ कि यहाँ पे जो इनकी पावर है वो चली गई प्राइम मिनिस्टर्स की कैबिनेट्स के पास। अब कैबिनेट यहाँ पे इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गया था कि इन्हें प्राइम मिनिस्टर्स को भी यहाँ पे ख़त्म कर दिया था और यहाँ पे इन्होंने अपनी खुद की पार्टी बना ली थी। सो पहले क्या था कि जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं इन्होंने ऑर्डर करे थे कि यहाँ पे जो जनरल्स हैं और जो एडमायरल्स हैं यही सिर्फ मिनिस्टर्स बन सकते हैं और कोई मिनिस्टर नहीं बन सकते। बाद में इन्होंने यहाँ पे ये बात बोली थी, क्लियर है। सो यहाँ पे जो मिलिट्री है और ज़्यादा मजबूत हो गई थी यहाँ पे, और इन्होंने क्या करा कि यहाँ पे जो जापान का जो कॉलोनियल एम्पायर है उसे और ज़्यादा एक्सपेंड किया, और ऐसे में यहाँ पे अब इसे और ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए अब इन्होंने क्या करा कि टैक्सेस लगाने और ज़्यादा शुरू कर दिए कि यहाँ पे जो आर्म्ड फोर्सेज हैं इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा फंड दिया जा सके, ठीक है। सो इस तरह यहाँ पे सो, हमने लास्ट पार्ट में देखा था कि किस प्रकार से यहाँ पे जो स्टडी नया सिस्टम यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर रहे थे, ये जो वेस्टर्न यहाँ पे टेक्नोलॉजी वो लेके आ रहे थे, यहाँ पे जो टीचर्स यूनिवर्सिटी स्कूल्स में वो आ रहे थे यहाँ पे पढ़ाने के लिए, ट्रेन करने के लिए टीचर्स को, ठीक है, वर्कर्स को। यहाँ पे बहुत कुछ हमें देखने को मिला था कि यहाँ पे जो नेशनलिज्म की जो फीलिंग है यहाँ पे कंट्री के प्रति जो होनी चाहिए राष्ट्रवाद की जो फीलिंग, उसे यहाँ पे बरकरार रखने के लिए ये सारे कार्य किए जा रहे थे। लेकिन यहाँ पे इसी समय में ये सब कुछ भी यहाँ पे चल रहा था, जिसकी वजह से यहाँ पे जो नेशनलिज्म की जो भावना थी वो क्या हो रही थी, वो एक नेगेटिव वे में जा रही थी। क्लियर है कि किस प्रकार से यहाँ पे इनका मेन मोटिव था वो मिलिट्री पर्पस की ओर ज़्यादा यहाँ पे केंद्रित हो रहा था और यहाँ पे ये सब कुछ देखने को मिल रहा था यहाँ पे। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो, इस चैनल के ऊपर आपको सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक के सभी सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे। साइंस सेवन से लेकर टेंथ तक की होगी। यूपीएससी की भी वीडियो जल्दी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसके बाद। सो नेक्स्ट टॉपिक है यहाँ पे वेस्टर्नाइजेशन एंड ट्रेडिशंस, मतलब पश्चिमीकरण और परंपरा के बारे में देखेंगे हम। सो, यहाँ पे जो जापान के जो कुछ बुद्धिजीवी लोग थे, अब उनके अलग अलग व्यूज थे यहाँ पे जापान के जो रिलेशन थे दूसरी कंट्री के साथ में। अब यहाँ पे जो कुछ के थे जैसे कि यूएसए हो गया, जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज होगी, वो यहाँ पे इन्हें हाईएस्ट पॉइंट ऑफ सिविलाइजेशन मानते थे, मतलब कि ये सबसे ऊपर है यहाँ पे सभ्यता जो इनकी है वो बहुत ही शानदार है, बहुत ही सबसे ऊपर है यहाँ पे, इतना ज़्यादा वो अच्छा मानते थे। और यहाँ पे जो जापान है वो यहाँ पे इच्छा रखते थे कि उन्हें भी इनके जैसा बनना चाहिए। सो यहाँ पे जो फुकुजावा क्यू यूकिची, ठीक है, सो यहाँ पे फुकुजावा, सो इसे ब्रेक करके यहाँ पे यू कीची, सो इस तरह आप प्रोनाउंशिएट कर सकते हैं। फुकुजावा यूकीची, यहाँ पे इनके द्वारा यहाँ पे जो बात बोली गई थी कि जो जापान है अब उसे यहाँ पे एशिया से बाहर हो जाना चाहिए, ठीक है, ये बात यहाँ पे बोली गई थी। सो इसका मतलब ये था कि जो जापान है वो एशियन जो करैक्टरिस्टिक्स हैं अब उसे त्यागना चाहता है और यहाँ पे जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं उनका हिस्सा बनना चाहता है। तो ये बात यहाँ पे इनके द्वारा बोली गई थी। सो नेक्स्ट यहाँ पे फिलोसोफर है मियाके सेत्सुरे। सो इनके द्वारा यहाँ पे आर्ग्यूमेंट जो दिया गया था वो क्या था कि यहाँ पे हर जितने भी यहाँ पे नेशंस हैं या कंट्री है उन्हें यहाँ पे एक स्पेशल टैलेंट है उनके अंदर, उन्हें डेवलप करना चाहिए कि वो जो वर्ल्ड सिविलाइजेशन है इसके हित में। क्लियर है, सभी में यहाँ पे जो स्पेशल टैलेंट है उसे डेवलप करना चाहिए। अब इन्होंने यहाँ पे एक खास बात बोली, वो क्या थी कि यहाँ पे अगर कोई भी अपने आप को अगर तो कंट्री के प्रति वो समर्पित कर प-, कर सकता है तो वो अपने आप को यहाँ पे विश्व के लिए भी समर्पित कर सकता है। तो ये बात यहाँ पे इनके द्वारा बोली गई थी। सो, और भी यहाँ पे बहुत सारे जो इंटेलेक्चुअल्स थे, बुद्धिजीवी जो लोग थे, वो वेस्टर्न कल्चर को बहुत ज़्यादा यहाँ पे अच्छा मानते थे और इसकी तरफ वो आकर्षित हो रहे थे।
और वो ये भी चाहते थे कि जो जापान है वो यहाँ पे मिलिट्री बेसिस के ऊपर इसका इंटरेस्ट इतना ज़्यादा ना हो, यहाँ पे डेमोक्रेसी होनी चाहिए। तो इस बात को वो ज़्यादा यहाँ पे अहमियत अपनी दे रहे थे। सो इसके बाद उइकी एमोरी, सो यहाँ पे इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट की डिमांड करी और यहाँ पे इन्होंने जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था, जो उनके सिद्धांत थे, अब उसकी इन्होंने प्रशंसा की थी। क्या वो सिद्धांत थे, हमने लास्ट में देखा था इसके बारे में। जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था मेनली वो जैसे इक्वालिटी हो गया, लिबर्टी हो गया, फ्रेटर्निटी हो गया, इस सिद्धांतों के ऊपर वो यहाँ पे उन्होंने अपना आंदोलन किया था। यहाँ पे सभी को यहाँ पे राइट्स यहाँ पे दिए जाएं और यहाँ पे एक लिबरल एजुकेशन होनी चाहिए कि यहाँ पे जो इंडिविजुअल्स हैं हर इंडिविजुअल यहाँ पे अपने आप को डेवलप कर पाएँ। सो इसके ऊपर यहाँ पे इन्होंने जोर दिया था। क्लियर है। सो यहाँ पे जो अदर यहाँ पे जो लोग थे उन्होंने वुमेन्स के जो वोटिंग राइट्स हैं उनके बारे में भी बात की। यहाँ पे ये जो प्रेशर क्रिएट किया गया गवर्नमेंट के ऊपर, जिसकी वजह से उन्होंने बाद में कॉन्स्टिट्यूशन को अनाउंस करना पड़ा था। क्लियर है। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। क्लास यहाँ पे जो प्लेलिस्ट है इलेवेंथ की, सभी नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो थर्ड टॉपिक की ओर मूव करते हैं। डेली लाइफ क्या था यहाँ पे, जो जापान की ट्रांसफॉर्मेशन थी मॉडर्न सोसाइटी में, वो यहाँ पे बहुत सारे बदलाव देखे जा रहे थे एवरीडे लाइफ में। ठीक है, जो रोज़मर्रा की इनकी ज़िंदगी थी, सो उसमें बहुत सारे बदलाव देखे जा रहे थे। न्यू होम, पहले क्या था कि यहाँ पे जो एक पैट्रियार्कल सिस्टम था, मतलब कि यहाँ पे बहुत बड़ा परिवार था, सभी साथ में रहते थे, यहाँ पे दादा परदादा हो गया, ठीक है, आगे उसके बच्चे हो गए, आगे उसके बच्चे, सो बहुत बड़ी यहाँ पे फैमिली रहा करती थी। लेकिन अब यहाँ पे नया होम, जिसे होमू यहाँ पे जापानीज में बोला जाता है होमू, सो वो क्या होता है कि न्यूक्लियर फैमिली। न्यूक्लियर फैमिली मतलब क्या है कि हस्बैंड वाइफ हैं, आगे उनके बच्चे हैं, बस यहाँ पे एक छोटी जो फैमिली होती है ना उसे न्यूक्लियर फैमिली बोला जाता है, जहाँ पे हस्बैंड और वाइफ क्या होते हैं साथ में रहते हैं एज ए ब्रेड विनर, मतलब कि ये दोनों काम करते हैं और घर को चलाते हैं ये। सो, यहाँ पे बहुत सारी जो डिमांड्स थी नए टाइप के, जैसे डोमेस्टिक गुड्स हो गए, नए टाइप्स की फैमिली एंटरटेनमेंट्स हो गए, नए फॉर्म्स ऑफ हाउसिंग हो गए, इन सभी को यहाँ पे बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई थी और इनकी जो डिमांड थी वो बढ़ती जा रही थी। ठीक है, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसा कि आपकी बुक में यहाँ पे दिया गया है। सो राइस कुकर है, यहाँ पे बिजली से चलने वाला हो गया। सो उसके बाद यहाँ पे अमेरिकन ग्रिल यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है, टोस्टर हो जाएगा। और यहाँ पे जो ये तो है यहाँ पे अमेरिकन ग्रिल हो जाएगा। यहाँ पे क्या करता है ये मांस या जो मछली होती है उसे भूनने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। और यहाँ पे दूसरी तरफ ये टोस्टर देखने को मिलेगा, जिसका काम क्या होता है, ब्रेड सेकने वाला जो होता है उसे टोस्टर बोला जाता है। क्लियर है। सो यहाँ पे इन सभी की अहमियत बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रही थी। सो नाइनटीन ट्वेंटीज़ का जो टाइम पीरियड था उसमें यहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन कंपनीज थी वो बहुत ही सस्ते दामों पे घर प्रोवाइड कर रही थी लोगों को बनवा के। ठीक है, वो क्या करती थी, यहाँ पे कुछ पैसे पहले दो, उसके बाद मंथली इंस्टॉलमेंट कर लेते थे। सो दस साल यहाँ पे ऐसे ही चलता रहता था।
सो इस प्रकार से सस्ते सस्ते घर उन्होंने बनवा के देने शुरू किए सभी को। सो फोर्थ टॉपिक की ओर मूव करते हैं, ओवरकमिंग मॉडर्निटी, आधुनिकता पर विजय किस प्रकार से पाई जा सकती है, इसके ऊपर यहाँ पे देखेंगे। अब यहाँ पे मेनली जो जापान वाले थे ये क्या कर रहे थे, ये सोच रहे थे कि हम यहाँ पे जो जापान का कल्चर है उसे भी हम साथ में लेकर चलना है, उसे भी नहीं बोलना है, और साथ में जो वेस्टर्न यहाँ पे वो एडॉप्ट करते जा रहे हैं उसे भी यहाँ पे यहाँ थोड़ा थोड़ा यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जाना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे दोनों को यहाँ पे एक बैलेंस क्रिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। इसके ऊपर इन्होंने यहाँ पे चर्चा करनी शुरू की कि यहाँ पे जो मॉडर्निटी है उसके ऊपर हम किस प्रकार से यहाँ पे उसे ओवरकम कर सकते हैं। सो चलिए देखते हैं। जापान ने यहाँ पे लॉन्च करे थे, ठीक है, वॉर यहाँ पे उनके द्वारा की जा रही थी, अपने एम्पायर को वो एक्सटेंड कर रहे थे, चाइना हो गया, अदर पार्ट्स जो एशिया के हो गए यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने क्या करा कि यूएसए के ऊपर इन्होंने अटैक करा, पर्ल हार्बर के ऊपर, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे जो वर्ल्ड वॉर टू हो रही थी उसमें ये मर्ज हो चुका था, उसमें कूद पड़ा था ये, ठीक है। इसके बारे में हम आगे देखेंगे, अभी यहाँ पे नहीं देखेंगे। अब ये जो पीरियड था, अब ये जो टाइम पीरियड था, अब इसमें यहाँ पे जो सोसाइटी के ऊपर ज़्यादा कंट्रोल हो चुका था यहाँ पे इनका इंपीरियल्स का, ठीक है। और यहाँ पे इन्होंने अपने पैट्रियोटिक सोसाइटी बनानी शुरू कर दी। मेनली यहाँ पे ज़्यादातर वुमेन्स ऑर्गेनाइजेशन इसमें हुआ करती थी जो वॉर को सपोर्ट करते थे। अब यहाँ पे जो लोग वॉर को सपोर्ट नहीं करते थे या इन चीज़ों को सपोर्ट नहीं करते थे जो यहाँ पे इनके द्वारा यहाँ पे लाई जा रही थी, तो उसे यहाँ पे जैसे सज़ा देना हो गया, जेल में यहाँ पे डाल देते थे। सो इस प्रकार से यहाँ पे कार्य किए जा रहे थे। अब यहाँ पे एक मीटिंग रखी गई जिसका नाम रखा गया ओवरकमिंग मॉडर्निटी। 1943 में ये मीटिंग रखी गई थी। सो, इसमें मेनली इस बात के ऊपर चर्चा की जा रही थी कि जो जापान की आइडेंटिटी है उसे कैसे बचा के रखा जा सके और जो वेस्टर्न कल्चर है उसे भी यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे इनसे बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। अब ऐसे ना हो कि वेस्टर्न कल्चर इतना ज़्यादा हो जाए कि ये जापान का जो कल्चर है उसे भूल ही जाए यहाँ पे लोग, ठीक है, आने वाली जो पीढ़ी है। तो इसलिए यहाँ पे इस बात के ऊपर चर्चा की जा रही थी। सो एक यहाँ पे म्यूजिशियन है, सो मुरोई साबुरो, ठीक है। सो नाम यहाँ पे याद रखना, याद रखने की जरूरत नहीं है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे भी ये। तो यहाँ पे म्यूजिशियन थे। अब इन्होंने यहाँ पे क्या करा कि जो जापानीज आर्ट है, आर्ट ऑफ स्पिरिट है, यहाँ पे इस चीज़ को फिर से रिस्टोर करना, मतलब कि जैसे पहले थी उसी चीज़ को यहाँ पे अब भी जीवित रखना या पूरे विश्व में इस चीज़ को फैलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और यहाँ पे क्या किया जाए, जो जापानीज म्यूज़िक है उसने वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर किस तरह यहाँ पे बजाया जाए कि सभी उसकी धुन में नाचने लग जाएं। सो इस प्रकार की बातें यहाँ पे इनके द्वारा बोली गई थी। अब उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट जो फिलोसोफर्स थे, सो निशितानी केजी, अब इनके द्वारा यहाँ पे मॉडर्न को यहाँ पे डिफाइन करा गया। मेनली यहाँ पे थ्री स्ट्रीम्स हैं वेस्टर्न थॉट्स की। सो क्या क्या है, पहले तो है रेनेसेंस, ठीक है। रेनेसेंस के बारे में हमने डिटेल में देखा था last I think seven chapter में, रीबर्थ, ठीक है। सो उसके बाद यहाँ पे प्रोटेस्टेंट रेफॉर्मेशन, ठीक है, इसमें भी हमने यहाँ पे सेवन चैप्टर में इसे देखा था। क्या था कि यहाँ पे कि कंप्लीट फेथ होना चाहिए ईश्वर में, तभी यहाँ पे अगर तो कंप्लीट हमारा विश्वास है इस ईश्वर में, तभी हम यहाँ पे वो एक सही मार्गदर्शन हमें मिलेगा लाइफ में और हम स्वर्ग की प्राप्ति हमें हो सकती है, ठीक है। इसके बारे में हमने भी डिटेल में देखा था कि क्या था ये। और यहाँ पे राइज ऑफ नेचुरल साइंस, मतलब कि जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ये वो सब कुछ यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जा रहा था, नई नई डेफिनेशंस आ रही थी इन सभी के बारे में, ठीक है। मेनली ये तीन चीज़ें थी जिनके बारे में यहाँ पे इन्होंने बोला था, ठीक है। मॉडर्न यहाँ पे इसे डिफाइन करा था। सो यहाँ पे आर्ग्यू किया गया कि जो जापान की जो मॉरल एनर्जी है, ठीक है, नैतिक जो शक्ति है, उसने यहाँ पे बहुत ज़्यादा मदद की कि यहाँ पे जो कॉलोनाइजेशन है अब इसे बचाने, इससे बचाने में, ठीक है, मतलब कि बहुत सारी जो कंट्री है वहाँ पे कॉलोनियल यहाँ पे देखने को मिल रहा है ब्रिटिशर के द्वारा यहाँ पे, लेकिन जापान में ऐसा नहीं था। क्यों था? क्योंकि यहाँ पे जो नैतिक शक्ति है वो इसके पीछे काम कर रही है। सो हमारी भी यहाँ पे ड्यूटी बनती है कि जो नया एक वर्ल्ड ऑर्डर यहाँ पे क्रिएट किया जाए ईस्ट एशिया में, उसमें हमें अपना एक नया योगदान, बहुत बड़ा योगदान देना चाहिए। सो ये बात यहाँ पे बोली गई थी। सो एक जो नया विजन है वो क्या करता है, वो जोड़ता है साइंस को और रिलीजन जो धर्म है उन दोनों को यहाँ पे जोड़ने का कार्य करता है। सो ये बात यहाँ पे बोली गई थी, क्लियर है। सो यहीं पे पार्ट नंबर फोर समाप्त होता है। सो आई होप आपको समझ में आया होगा। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर देना।